असलाम अलेकुम दोस्तों आज हम प्रेपोजिशन्स पड़ने जा रहे हैं ओवर अक्रास एंड थरो हम आज देखेंगी कि ओवर अक्रास एंड थरो में फरक क्या है डिफरेंस क्या है और यह कहां पर इस्तिमाल होती है लेट्स स्टार्ट बेले हम देखेंगे ओवर को ये जो ओवर है ये इस्तिमाल होती है फ्रावन साइट टो एंड़र साइट के लिए इस्तिमाल होती है मगर इनमें difference क्या है फरक क्या है over इस्तेमाल होता है जब height हो कैसे height होगी देखो for example अगर कोई चीज कोई चीज इधर से इधर move करके जा रही है बीच में height हो बीच में height हो तो फिर हम इस्तेमाल करते हैं over for example a child jumped over the child jumped over the यहां पे height आ गई इस वजह से हमने क्या use किया over a इसे ही the bridge the bridge is over the river वो बिर्ज भी जो होती है एक साइज से दूसरी साइज तक होती है अरवर के उपर तो इसी तरह from one side to another side तो है यह common चीज है तीनों में मगर यह इस्तिमाल होती है height के लिए उसके बाद हम देखेगी across को across जो इस्तिमाल होती है वो होती है straight के लिए straight position में जैसे की यह for example यह road है ठीक है इस road से इस जगा से कोई चीज मूग करे दूसरी तरफ जाए तो इसके लिए हम यूज करते है across यह straight position में जाएगी ठीक है नहीं इस वज़े से हम क्या यूज करेंगे across इस्थिमाल करेंगी across इस्थिमाल करेंगी जैसे की a man passed across the road across the road और a man went across the road इसी तरह हम यूज करेंगी across ओके अगर कोई पारक रहे अगर कोई पारक है उस पारक में भी हम ये देखेंगी एक तरफ से दूसरी तरफ अगर कोई बंदा सीधा जा रहा है तो हम यूज करेंगे across अगर कोई बंदा जिग जेग में जा रहा है तो फिर यूज़ करेंगी हम throw ठीक है तो ये across और throw का भी जो connection है इसको भी समझते है throw जो है ये इस्तिमाल होती है जब कोई चीज जिगजग मेनर में move करे जिगजग मेनर में move करे अंदर से move करे जैसे कोई tunnel होती है ठीक है ये कोई tunnel है इस tunnel से कोई चीजग मूव करे इसके दिए हम use करते हैं throw क्या use करते हैं throw use करते हैं for example the train goes throw तो यहां पे हम throw यूज़ करेंगे अक्रास इस्तिमाल नहीं करेंगे नहीं ओवर इस्तिमाल करेंगे तो किलियर हो गया कि ओवर हम इस्तिमाल करते हैं हाइट हो बीच में और अक्रास हम स्टार्ट करते हैं जब इस्ट्रेट पोजिशन में कोई बंदा एक जगा से दूसरी साइट जाए और throw हम इस्तिमाल करते हैं जब हम किसी टरनल वगार से तरनल से जग-जग मेंनर में जग-जग रास्ता हो वहाँ से गुजरी हैं तो उसके लिए हम यूज करते हैं throw ये तीन प्रेट पोजिशन से हैं इनमें यहीं डिफरेंस हैं यहीं समझना है हमें थैंक्यू